हेलो फ्रेंड्स, आज के वीडियो में हम जानेंगे कि 24 वोल्ट यानी दो battery के inverter में कौन से ऐसे फॉल्ट हैं जो सबसे अधिक आते हैं, क्यों आ जाते हैं और कैसे उनको ठीक कर सकते हैं। और साथ ही साथ आपको बताऊंगा कि यदि आपने solar inverter लगा रखा है और solar पैनल भी लगा रखे हैं और inverter में एक छोटे से फॉल्ट के कारण आपके solar पैनल वर्क ही नहीं करते, एनर्जी का जनरेशन ही नहीं कर पाते और आपको उस चीज़ का पता भी नहीं चल पाता, बस केवल डमी के नाम पर हमारी छत पर solar पैनल लगे हुए रह जाते हैं, एनर्जी हमें कुछ भी नहीं मिलती। तो आज इन सभी प्रश्नों के संबंध में आपको जानकारी देने वाला हूं। नमस्कार दोस्तों, मैं आपका दोस्त अरविंद और आप देख रहे हैं अपना YouTube channel microwave Nagal. Video start करते हैं और उससे पहले आपसे वही एक रिक्वेस्ट कि यदि चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन का बटन जरूर दबा लेना। हम इसी प्रकार की इंफॉर्मेटिव वीडियो आपके लिए लेकर आते रहते हैं। दोस्तों, मेरे पास यह 24 वोल्ट में एक solar का inverter है और दो छोटी battery हैं। इन्हीं की सहायता से मैं आपको पूरा दिखाऊंगा कि कैसे अपने सामान्य से फॉल्ट को आप स्वयं ही दूर कर सकते हैं, चाहे वह 12 वोल्ट में है या 24 वोल्ट में है, solar का है या नॉन solar का है। सबसे अधिक यानी 90% जो फॉल्ट आता है वह मेन के फ्यूज ओपन या battery के डीसी के फ्यूज ओपन का होता है। अब आप सोच रहे होंगे कि फ्यूज ओपन क्यों हो जाते हैं। जब भी ग्रिड सप्लाई चलते हुए हम अपने inverter पर उसकी कैपेसिटी से अधिक लोड चलाएंगे तो हमारी एमसीबी है ब्रेकडाउन हो जाएगी, अगर फ्यूज है तो ओपन हो जाएगा। तो यदि कभी भी आपको ऐसा लगे कि आपकी battery भी डिस्चार्ज हो चुकी है और ग्रिड सप्लाई होते हुए भी आपके घर में सप्लाई नहीं है, तो समझ लीजिए कि आपके inverter की या तो मेन की एमसीबी ब्रेकडाउन है और या फ्यूज ओपन है। इस छोटे से कार्य को आप स्वयं भी कर सकते हैं। एमसीबी को ऑन कर दीजिए, अगर फ्यूज लगा हुआ है तो फ्यूज दूसरा लगा दीजिए। इसके बाद दूसरा सबसे बड़ा फॉल्ट डीसी फ्यूज ओपन होने का होता है। अब डीसी फ्यूज ओपन क्यों हो जाते हैं और कैसे उनका हमें पता चलेगा। डीसी फ्यूज ओपन होने के दो कारण होते हैं। या तो जिस समय हम battery कनेक्ट करते हैं inverter से उस समय हमारे वायर उल्टे लग जाते हैं, यानी माइनस टर्मिनल पर प्लस वायर लग जाएगा और प्लस टर्मिनल पर माइनस वायर लग जाएगा, तो डीसी फ्यूज ओपन हो जाते हैं। दूसरा कारण कि यदि आपका inverter रनिंग में है, inverter चल रहा है, ग्रिड सप्लाई नहीं है और उस समय आपको कोई भारी लोड चलाना पड़ जाए, कोई बल्ब शॉर्ट हो जाए, कोई फैन शॉर्ट हो जाए या किसी स्विच बोर्ड में कहीं कोई वायर शॉर्ट हो जाए। अब डीसी फ्यूज के ओपन होने के क्या लक्षण हैं, आपको कैसे पता चले कि डीसी फ्यूज हमारा ओपन है। इसके लिए दोस्तों, जब भी आपके किसी भी inverter के डीसी फ्यूज ओपन हो जाएंगे तो आपका inverter बिल्कुल डेड पोजीशन में चला जाएगा, न वो charging करेगा, न वो आपके घर की सप्लाई को चलाएगा और न ही उसका कोई इंडिकेटर आएगा। जैसे इस inverter में इस समय आप डिस्प्ले चलता हुआ देख रहे हैं, जब भी इसके डीसी फ्यूज ओपन हो जाएंगे न ही डिस्प्ले चलेगा, या जो इंडिकेटर वाले inverter होते हैं उनमें कोई भी इंडिकेटर नहीं चलेगा। तो समझ लीजिए कि आपके inverter के डीसी फ्यूज ओपन हो गए हैं। इसके डीसी फ्यूज ओपन करके हम आपको दिखा रहे हैं। यह वीडियो केवल inverter की सर्विस से संबंधित है, हो सकता है कुछ लोगों को इससे लाभ हो जाए। इसके अलावा फरवरी और मार्च के महीने में inverter से संबंधित 12 वोल्ट inverter, 24 वोल्ट inverter, 48 वोल्ट inverter और solar inverter, battery और solar पैनल से संबंधित कई सारी वीडियो की एक सीरीज आने वाली है, जिसमें आपको बताऊंगा कि सबसे बेहतर inverter जिसकी load capacity, solar panel capacity बहुत अच्छी होगी, सर्विस भी अच्छी होगी। क्योंकि दोस्तों इस समय मार्केट में inverter के नाम पर बहुत गंद मचा हुआ है। यूजर कंपनियों की झूठी तारीफों में आकर कोई भी प्रोडक्ट ले आता है और फिर परेशान रहता है। तो हम आपको रिव्यू और लाइव डेमो टेस्ट के माध्यम से बताएंगे कि आपको कौन सा inverter, नॉन solar inverter लेना है और कौन सा solar का inverter लेना चाहिए। किसी भी inverter में डीसी फ्यूज चेक करने के लिए या दूसरी डीसी फ्यूज लगाने के लिए उसके कवर को ओपन करना पड़ेगा, क्योंकि डीसी फ्यूज कार्ड पर लगे हुए होते हैं, जैसे यह हम देख रहे हैं। और कवर ओपन करने से पहले कुछ सेफ्टी है जो आपको रखनी है। मेन सप्लाई, battery की सप्लाई और inverter की आउटपुट की सप्लाई को बिल्कुल अलग कर लेना है। और यदि inverter solar का है तो solar के वायर को भी अलग कर लेना है और उसके बाद अपने inverter के कवर को ओपन कर सकते हैं। जैसे इस inverter के कार्ड पर हम देख रहे हैं कि 5 डीसी फ्यूज लगे हुए हैं और इनको अपने हाथ से ऐसे हिलाएंगे तो यह बाहर आ जाता है। पांचों डीसी फ्यूज मैंने निकाल लिए हैं और अब देखेंगे कि क्या दिक्कत यह inverter करेगा। जैसे battery को हम कनेक्ट करते हैं तो हम देख रहे हैं कि यहाँ पर कुछ भी नहीं हो रहा है। कुछ कंपनी के inverter में ऐसा हो सकता है कि डीसी फ्यूज ओपन होने से उसका डिस्प्ले चलता रहे परंतु डेड पोजीशन में रहेगा। अब यदि एक फ्यूज लगाकर मैं आपको दिखाऊं तो आप देखेंगे कि यहाँ पर भी स्पार्क आएगा और बजर की भी आवाज़ आएगी और फैन चलने की भी आवाज़ आपको आएगी। एक फ्यूज को हल्का मैंने लगा लिया है और अब इस वायर को मैं यहाँ पर टच करूंगा तो आप देखेंगे कि स्पार्क भी आएगा। यह देखिए, टर्मिनल पर स्पार्क भी आएगा, यह फैन भी चलेगा और बजर की भी आवाज आएगी। और दोस्तों एक तीसरा सबसे बड़ा जो फॉल्ट होता है वह होता है इस फैन का। जब भी किसी भी inverter का, चाहे वह solar है, नॉन solar है, 12 वोल्ट है, 24 वोल्ट है, 48 वोल्ट है, कोई भी inverter है, डेढ़ दो साल के बाद यह फैन खराब हो जाते हैं, क्योंकि डस्ट को यह खींच लेते हैं और फिर चलना बंद हो जाते हैं। जब भी inverter का फैन बंद हो जाएगा और हीट सिंक आवश्यकता से अधिक गर्म हो जाएगी, तब भी आपका inverter डेड पोजीशन में चला जाता है। फैन का कैसे पता चले कि फैन खराब है? फैन खराब होने से आपका inverter 5 या 10 मिनट चलेगा और उसके बाद बंद हो जाता है। यदि ग्रिड सप्लाई ऑन है तो 10-15 मिनट चार्ज करेगा, फिर charging को बंद कर देगा।
जैसे अब सर्दियों का मौसम है तो सर्दियों के मौसम में यदि फैन खराब भी हो जाता है तो भी inverter चलता रहता है, क्योंकि वातावरण के टेम्परेचर से ही हीट सिंक ठंडी रहती है। तो आप चेक करें कि यदि आपका inverter पाँच या दस मिनट चल रहा है और उसके बाद बंद हो रहा है तो निश्चित रूप से समझ लें कि फैन खराब है। और यह जो तीन फॉल्ट हमने बताए हैं 95% तक inverter में यही फॉल्ट आते हैं। और इन फॉल्ट के आने पर हम कंपनी फ़ोन करते हैं, सर्विस मैकेनिक आता है और सबसे पहले आते ही बताएगा inverter का कार्ड खराब है। और सर्विस मैकेनिक 24 वोल्ट के inverter के कार्ड को चेंज करने के लिए 1500 से 2500 रुपए तक का चार्ज कर सकता है। और दोस्तों, यदि आपका inverter solar का inverter है तो इन तीन फॉल्ट के अलावा और क्या फॉल्ट आ सकता है? उनमें एक फॉल्ट आता है कि solar पैनल से हमें एनर्जी नहीं मिलती, नहीं solar से हमारी battery चार्ज होती है और नहीं हम घर में उसको यूज कर पाते हैं। तो उसके लिए सबसे पहले तो आप डिस्प्ले में चेक करें, क्योंकि अधिकतर solar के inverter में डिस्प्ले लगा हुआ होता है और उस पर मेंशन होता रहता है कि solar पैनल के कितने एम्पियर आ रहे हैं। और यदि डिस्प्ले में solar पैनल के एम्पियर जीरो आ रहा है तो समझ लीजिए कि आपके inverter के solar कार्ड में जो यहाँ पर लगा हुआ आप देख रहे हैं इसमें नीचे, तो इस कार्ड में फॉल्ट आ जाने के कारण solar से एनर्जी आना बंद हो जाती है। जैसे आजकल सर्दियों का मौसम है तो दिसंबर, जनवरी या फरवरी के महीने में जिस दिन भी कोहरा अधिक होगा उस दिन हमारे solar पैनल एनर्जी का जनरेशन नहीं करते, या बरसात के दिनों में जिस दिन बहुत घने बादल रहते हैं उस दिन भी हमारे solar पैनल एनर्जी का जनरेशन नहीं करते। तो ऐसी दशा में तो आप यह न माने कि हमारा inverter खराब है। solar के एम्पियर केवल उसी दिन चेक करें जिस दिन धूप ठीक ठाक होती है। अब solar कार्ड में फॉल्ट आने का एक तो सबसे पहला कारण यह फैन होता है। यदि कभी भी या एक दो साल के बाद तो फैन निश्चित रूप से खराब हो ही जाता है। जब भी solar कार्ड के साथ लगा हुआ फैन, जैसे इस inverter में inverter कार्ड के साथ अलग फैन दिया गया है, solar कार्ड के साथ अलग फैन दिया गया है, कुछ inverter में दोनों कार्ड पर एक ही फैन लगा होता है। तो जब भी फैन खराब हो जाएगा, फेल हो जाएगा, चलना बंद हो जाएगा, तो समझ लीजिए कि आपका solar कंट्रोलर का कार्ड भी solar से एनर्जी लेना बंद कर देगा। और solar कार्ड के लिए भी डीसी फ्यूज दिए हुए होते हैं, जैसे inverter कार्ड पर डीसी फ्यूज लगे हुए थे, ऐसे ही solar कार्ड पर भी डीसी फ्यूज लगे हुए होते हैं। यदि कभी भी डीसी फ्यूज ओपन हो जाएगा तो भी हमें solar से एनर्जी नहीं मिलेगी। और अक्सर अधिकतर देखा जाता है कि यूजर को छह महीने या एक साल solar की एनर्जी मिलती है, उसके बाद solar की एनर्जी नहीं मिलती और यूजर को इस बात का पता ही नहीं चलता। इस inverter का यह solar कार्ड है और इस solar कार्ड पर यदि आप देख रहे होंगे तो यह तीन चार डीसी फ्यूज हैं।
हाँ पैसे में ज़्यादा।
दोस्तों, इस 24 वोल्ट के inverter की सर्विस के संबंध में मेरे द्वारा दी गई जानकारी आपको कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताना। चैनल को यदि अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन का बटन जरूर दबा लेना। हम इसी प्रकार की इंफॉर्मेटिव वीडियो आपके लिए लेकर आते रहते हैं। वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों।